हेलो दोस्तों, yash tv की एक और फ्रेश न्यू वीडियो में आप सभी का मैं दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं 10 अनमोल शेयर्स जो कि फंडामेंटली स्ट्रांग है और आने वाले 10 सालों में ये शेयर्स आपकी दुनिया बदल सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं penny stocks की बात नहीं कर रहा, बल्कि मैं बात कर रहा हूँ क्वालिटी शेयर्स के बारे में जो कि LONG TERM में बहुत अच्छा चल सकते हैं और आपको बहुत बढ़िया कमाई करके दे सकते हैं। दोस्तों, ऐसा ही एक वीडियो मैंने 4 महीने पहले भी बनाया था 10 अनमोल रतन शेयर्स के बारे में। तो ये वीडियो में दिखाए गए स्टॉक्स की प्राइस लेवल्स को आप अभी भी जाकर चेक कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स ये स्टॉक्स कमा कर दे रहे हैं। अगर आपने मेरे चैनल yash tv को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन पे क्लिक कर देना, क्योंकि स्टॉक मार्केट से रिलेटेड मैं बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ यहाँ पर फ्री में देते रहता हूँ। दोस्तों, इस वीडियो के ज़रिए मैं किसी भी स्टॉक टिप या स्टॉक रिकमेंडेशन की सलाह नहीं देना चाहता। ये वीडियो के ज़रिए मैं सिर्फ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ और अपना ओपिनियन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और लाइक ज़रूर कीजिए। सो चलिए बिना ज़्यादा समय गवाए बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक पर, जो कि है 10 अनमोल शेयर से रिलेटेड। हमारी लिस्ट में सबसे पहला स्टॉक है आईटीसी लिमिटेड। आईटीसी मैं अप्रैल 2020 से बोल रहा हूँ, इंडिया की सबसे बड़ी टोबैको कंपनी है and one of the biggest FMCG player है इंडिया में। लॉकडाउन का भरपूर फायदा उठाया है कंपनी ने। इनका एफएमसीजी बिजनेस ये अभी तेजी से ग्रो हो रहा है एट द रेट ऑफ 18%। तो कंपनी ने अग्रेसिवली 70 प्लस प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं इन द रिकॉर्ड टाइमिंग। और एफएमसीजी सेक्टर में कंपनी ने बहुत सारी कैटेगरीज में अपना मार्केट शेयर बढ़ाया है, जैसे कि for the brands like Savlon, Aashirvaad atta, Yippee noodles, Fiama, Bingo etcetera etcetera, ऐसे ब्रांड्स में कंपनी ने अपना मार्केट शेयर इंक्रीज किया है। दोस्तों, कंपनी के सारे एक्सपांशन प्रोजेक्ट्स ये फरवरी 2020 में कंप्लीट हो चुके थे, इसीलिए कंपनी का एफएमसीजी गेम ये स्ट्रॉन्ग चला है ड्यूरिंग द कोविड पीरियड और यही इनकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस में भी रिफ्लेक्ट हुआ है। इतनी अच्छी परफॉर्मेंस करने के बाद भी स्टॉक प्राइस में ज़्यादा उछाल हमें नहीं देखने मिला, क्योंकि ये एक मेनली टोबैको कंपनी है। इनका एफएमसीजी बिजनेस तो अच्छी ग्रोथ दिखा रहा है, लेकिन कंपनी का असली पैसा ये सिगरेट से बनता है। इंडिया में सिगरेट्स एंड टोबैको प्रोडक्ट्स में ये कंपनी 80% ऑफ मार्केट शेयर को कंट्रोल करती है और कंपनी का सिगरेट बिजनेस में रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखे तो ये 120% से भी ज़्यादा है। सो इंडियन सिगरेट मार्केट में आईटीसी ये नंबर 1 प्लेयर है और यहाँ पर जो पैसा कंपनी कमाती है इसमें से कुछ हिस्सा शेयर होल्डर्स को मिलता है एज ए डिविडेंड इनकम और बाकी हिस्सा कंपनी फिर एक बार अपने बिजनेस में इन्वेस्ट कर देती है ज़्यादा रिटर्न्स कमाने के लिए। कंपनी का मार्केट कैपिटल यहाँ पर हम लोग देखें तो ये 2.5 लाख करोड़ रुपए से भी ज़्यादा है। कंपनी ये बिल्कुल डेट फ्री है, ज़्यादा कर्जा नहीं है कंपनी पर और इनके पास रिजर्व्स एंड सरप्लस में साठ हजार करोड़ रुपए से भी ज़्यादा पैसा पड़ा है। सो दोस्तों आईटीसी लिमिटेड में हम लोग एक अग्रेसिव टारगेट लेकर चलेंगे ऑफ थ्री हंड्रेड रुपीज़। ये एक स्लो मूविंग स्टॉक है, लेकिन जब भी ये निकलेगा तो ये किसी के हाथ नहीं आने वाला। तो ये स्टॉक को आप LONG TERM के लिए होल्ड कर सकते हो और आने वाला समय ये आईटीसी का हो सकता है। दोस्तों हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है वी गार्ड इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये company primarily wide range of electrical products manufacture करती है, जैसे कि stabilisers, digital UPS, switch gears, water heaters, fans, solar inverters, solar water heaters, mixer grinders, cookers etcetera etcetera. Mutual funds का ये one of the favourite stock है क्योंकि ये बहुत ही बढ़िया कंसिस्टेंट परफॉर्मर है। दोस्तों ये कंपनी साउथ इंडिया की one of the best companies है क्योंकि इलेक्ट्रिकल सेगमेंट में ये कंपनी अनडाउटेडली एक मार्केट लीडर है। कंपनी की परफॉर्मेंस काफी बढ़िया है और इनकी प्रॉफिटेबिलिटी मोस्ट इंपॉर्टेंटली बहुत ही ज्यादा है। कंपनी का मार्केट कैपिटल यहाँ पर हम लोग देखें तो ये 8700 करोड़ रुपीस पर है। कंपनी के ऊपर कर्जा देखें तो ये काफी नेग्लिजिबल है एट अराउंड 10 करोड़ रुपीस। और रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें तो ये भी काफी बढ़िया है एट अराउंड 1000 करोड़ रुपीस। सो दोस्तों वी गार्ड इंडस्ट्रीज का अगर आपको फंडामेंटल एनालिसिस देखना है तो उसका भी मैंने वीडियो बनाया है, तो वो आप जाकर चेकआउट कर सकते हो। उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर ऊपर आई बटन में दे दूंगा। तो ये स्टॉक को आप अपनी वॉच लिस्ट में रखिए क्योंकि ये LONG TERM में बहुत बढ़िया चल सकता है। दोस्तों हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है ग्रैन्यूल्स इंडिया लिमिटेड। ग्रैन्यूल्स ये एक्टिव फार्मा इंग्रेडिएंट्स का one of the largest player है इंडिया में। ये कंपनी इंडिया की सबसे बड़ी पैरासिटामोल मैन्युफैक्चरर भी है और आगे चलकर कोविड वैक्सीन के साथ हमें पैरासिटामोल दवाई लेना ये कंपलसरी हो सकता है वैक्सीन के साइड इफेक्ट्स को कम करने के लिए। तो इसका भी सबसे ज्यादा फायदा ये ग्रैन्यूल्स इंडिया को हो सकता है। एक इंटरनेशनल पैरासिटामोल कंपनी ने अपनी बैंकरप्टेंसी फाइल की है, यानी वो कंपनी बंद हो रही है। इसका भी इनडायरेक्ट बेनिफिट ये ग्रैन्यूल्स इंडिया जैसी कंपनीज को मिल सकता है। लास्टली कोविड नाइनटीन के टाइम में ग्रैन्यूल्स इंडिया ने एक बहुत बड़ी छलांग लगाई है और इनके नेट प्रॉफिट्स ये सितंबर क्वार्टर के 96 करोड़ रुपीस से 164 करोड़ रुपीस हो चुके हैं। यहाँ पे दोस्तों कंपनी का मार्केट कैपिटल ये 8,800 करोड़ रुपीस के करीब है और कंपनी की बैलेंस शीट पर 770 करोड़ रुपए का कर्जा भी है। रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें तो ये काफ़ी हेल्दी है एट अराउंड 1800 करोड़ रुपीस। तो पैरासीटामोल का मार्केट ये इंडिया में काफ़ी बड़ा है। कोविड वैक्सीन भी अभी आ रही है इंडिया में और इसके अलावा सर्दी, खांसी, सरदर्द और बुखार के लिए एक ही इलाज है पैरासीटामोल। सो दोस्तों ये स्टॉक को आप डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में रखिए क्योंकि ये LONG TERM में बहुत बढ़िया चल सकता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियोस पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और इस वीडियो को अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप्स में अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो। यार वीडियो को लाइक करने के पैसे नहीं लगते और शेयर करने के तो बिल्कुल भी नहीं लगते।
दोस्तों, हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है bank of Baroda limited. PSU banking space का ये इकलौता ऐसा स्टॉक मुझे लगा जो LONG TERM में रिवॉर्डिंग हो सकता है। इंटरेस्टिंगली बैंक ऑफ बड़ौदा का बिजनेस ये कंसिस्टेंटली ग्रो हो रहा है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली इनके एनपीएस जो है ये रिड्यूस होते जा रहे हैं faster than any other public sector bank. Bank of Baroda के डिपॉजिट्स भी उतनी ही तेजी से बढ़ रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है कंपनी के लिए। और इनकी प्रॉफिटेबिलिटी भी पीएसयू बैंकिंग स्पेस में सबसे अच्छी है in the percentage terms. Company का मार्केट कैपिटल यहाँ पर हम लोग देखें तो ये थर्टी थाउजेंड करोड़ रुपीस पर है। कंपनी की बैलेंस शीट पर बहुत ज़्यादा कर्जा है, अराउंड वन लाख करोड़ रुपीस, क्योंकि कंपनी बेसिकली लेंडिंग के बिजनेस में भी काम करती है। रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें तो इनके रिजर्व्स एंड सरप्लस भी काफ़ी हेल्दी है at around seventy five thousand crore rupees. Moving ahead company की असेट क्वालिटी ये काफ़ी इंप्रूव होती जा रही है, बस इन्हें अपने एनपीएस पर कंट्रोल रखना पड़ेगा। बाकी कंपनी को गवर्नमेंट का सपोर्ट भी है और इंडियन बैंकिंग स्पेस ये बहुत तेजी से ग्रो होता जा रहा है। सो दोस्तों, अगर आपको पीएसयू बैंकिंग स्पेस में इंटरेस्ट है तो ये स्टॉक को आप देख सकते हो, जो कि LONG TERM में अच्छा चल सकता है। हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है एम्फसिस लिमिटेड। ये एक नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजी कंपनी है जो कि basically data and cloud services में स्पेशलाइज्ड सर्विसेज प्रोवाइड करती है। लास्ट मंथ में कंपनी को यूनाइटेड स्टेट्स में पेटेंट मिला है फॉर ऑटोकोड डॉट ए आई। ये एक सॉफ्टवेयर है जो ऑटोमेटिकली कोड्स जनरेट करता है और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट ये बहुत आसान कर देता है। दोस्तों, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से data tracking, managing and data analysis ये चुटकियों में करना पॉसिबल है विथ लेस एफर्ट्स। तो कंपनी का मार्केट कैपिटल यहाँ पर हम लोग देखें तो ये थर्टी थाउजेंड करोड़ रुपीस पर है और कंपनी की बैलेंस शीट पर अगर हम लोग कर्जा देखें तो ये अराउंड फाइव हंड्रेड एंड सेवेंटी करोड़ रुपीस है, जो कि नेग्लिजिबल हो जाता है as compare to companies market capital. वही अगर हम लोग इनके रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें तो ये भी काफ़ी हेल्दी है at around five thousand six hundred crore rupees. So company आगे चलकर अपनी डेट को इजीली क्लियर कर सकती है क्योंकि इनका बिजनेस ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन रखता है। सो दोस्तों, इंडियन आईटी सेक्टर ये काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रहा है और ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी कंपनी लगती है जो कि बहुत लंबा चल सकती है। तो ये स्टॉक को आप डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए। दोस्तों, हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है फिनोलेक्स केबल्स लिमिटेड। फिनोलेक्स में आपको दो सौ पचास रुपए के लेवल से बोलता आया हूं और अभी ये स्टॉक तीन सौ अस्सी के लेवल पर चला गया है। अभी मैं वापस ये कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन रिपीट नहीं करूंगा। बेसिकली ये कंपनी वायर्स एंड केबल्स बनाती है और इस सेक्टर में ये कंपनी अच्छा खासा ग्रोथ दिखा रही है। कंपनी की फंडामेंटल एनालिसिस के लिए आप ये वाला वीडियो देख सकते हो। वीडियो का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और ऊपर आई बटन में भी दे दूंगा। कंपनी का मार्केट कैपिटल यहाँ पे लगभग छह हज़ार करोड़ रुपए का हो चुका है। कंपनी के ऊपर कर्जा ज़्यादा नहीं है, अराउंड आठ करोड़ रुपए का कर्जा है जो कि बहुत ही नेग्लिजिबल अमाउंट है।
रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें तो रिजर्व्स एंड सरप्लस कंपनी के हेल्दी है एट 2700 करोड़ रुपीस। सो दोस्तों फिनोलेक्स केबल्स में मैं अभी भी काफ़ी बुलिश हूँ। यहाँ से ये स्टॉक इजीली 550 टू 600 रुपीस के लेवल्स दिखा सकता है। तो ये स्टॉक को भी आप डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए क्योंकि ये स्टॉक बहुत लंबा चलने का दम रखता है। हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है first source solutions limited. FSL के बारे में मैं आपको बहुत पहले से बताते आया हूँ from the levels of 45 rupees. Rakesh Jhunjhunwala का ये स्टॉक है जहां पर ये 1% से ज़्यादा स्टेक होल्ड करते हैं एफएसएल लिमिटेड में। एफएसएल ये basically BPO and KPO company है जो कि call centres and data centres operate करती है India में। ये company mainly customer management services provide करती है to banking and financial firms and health care industry to be precise. Recently FSL ने एक अमेरिकन कंपनी पेटेंट मैटर्स को अक्वायर किया है for 13 million dollars. Patent matters ये basically health care revenue cycles manage करती है और इसके सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है। सो दोस्तों ये कंपनी ग्लोबली अपना फुटप्रिंट बना रही है जो कि बहुत ही एक्साइटिंग है for the long term. Company का मार्केट कैपिटल यहाँ पर हम लोग देखें तो ये 7000 करोड़ रुपीस के करीब है। कंपनी के ऊपर 1000 करोड़ रुपए का कर्जा है तकरीबन एंड रिजर्व्स एंड सरप्लस में इनके पास 2100 करोड़ रुपीस का सरप्लस मनी है। तो कंपनी बहुत ही अग्रेसिवली अपना बिजनेस एक्सपांड करना चाहती है और ये बहुत तेजी से ग्रो हो रही है। तो दोस्तों ये स्टॉक को भी आप डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हो। रिसेंटली ये स्टॉक बहुत ज़्यादा हैमर हो रहा है क्योंकि झुनझुनवाला जी अपना स्टेक बेच रहे हैं, लेकिन LONG TERM प्रोस्पेक्ट्स इसके बहुत बढ़िया लगते हैं क्योंकि ये कंपनी अभी ग्लोबल मार्केट में घुस रही है। दोस्तों हमारी लिस्ट का अगला स्टॉक है मणप्पुरम फाइनेंस लिमिटेड। ये कंपनी प्राइमरीली गोल्ड लोन से डील करती है। इसके अलावा ये company micro finance, housing loan and car loan भी प्रोवाइड करती है। कंपनी का मेन बिजनेस ये गोल्ड लोन से रिलेटेड है और ये बहुत ही तेजी से बढ़ता जा रहा है at the rate of 18% per annum. Covid 19 के टाइम से ही सोने के दाम ये आसमान छू रहे हैं and on the other hand salary cut and job losses के कारण गोल्ड लोन के सहारे लोग समय काट रहे हैं। मणप्पुरम फाइनेंस के ये करंटली 26 लाख एक्टिव गोल्ड कस्टमर्स है। इनका बिजनेस ये बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग है क्योंकि ये 15% के प्रॉफिट मार्जिन पे काम करते हैं। सो मार्जिन ऑफ सेफ्टी ये काफ़ी हेल्दी हो जाता है कंपनी के लिए एंड इनकी गोल्ड लोन बुक जो है ये भी एवरी ईयर 18% से ग्रो हो रही है, जो कि अगेन एक बहुत बढ़िया बात है। यहाँ पे कंपनी का मार्केट कैपिटल 14,600 करोड़ रुपीस के करीब है और कंपनी की बैलेंस शीट पे 25,000 करोड़ रुपए का कर्जा भी है। कंपनी ये बेसिकली लेंडिंग बिजनेस में काम करती है तो कंपनी को कहीं ना कहीं से पैसा ये उठाना पड़ता है। लेकिन अगर हम लोग इनके रिटर्न्स देखें तो रिटर्न्स ये काफ़ी बढ़िया है और कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन्स ये भी काफ़ी अच्छे हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया।
रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें तो कंपनी के पास रिजर्व्स एंड सरप्लस में भी 6,800 करोड़ रुपीस के पास सरप्लस मनी पड़ा है। तो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी है और जितना कंपनी के ऊपर डेट है उससे ज़्यादा कंपनी प्रॉफिट कमा रही है। तो कंपनी अपनी डेट को ईजीली मैनेज कर पा रही है, इसीलिए इसने अच्छी तरह से सर्वाइव किया है ड्यूरिंग द कोविड 19 पीरियड। तो ये स्टॉक को हमें डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में रखना चाहिए और ये LONG TERM में बहुत बढ़िया रिटर्न कमाने का दम रखता है। हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है रिलैक्सो फुटवेयर लिमिटेड। रिलैक्सो ये इंडिया का one of the leading footwear brand है और कंपनी ये 30 साल पहले शुरू हुई थी एक छोटे से गोडाउन में और आज की तारीख में रमेश कुमार दुआ और उनके दो बेटों ने मिलकर अपने फैमिली बिजनेस को एक अलग मुकाम पर लाकर खड़ा कर दिया है। पहले एक सिंगल चप्पल ब्रांड से ये बिजनेस शुरू किया गया था और आज की तारीख में रिलैक्सो फुटवेयर के अपने फ्लैगशिप ब्रांड्स है जैसे कि Schoolmate, Flite, Sparx, Bahamas, Relaxo footwears etcetera etcetera. पिछले पाँच सालों में कंपनी ने रिटर्न ऑन इक्विटी ये काफ़ी शानदार दिया है एट अराउंड 72%। कंपनी का यहाँ पे हम लोग मार्केट कैपिटल देखें तो ये 21,000 करोड़ रुपीस के करीब है। कंपनी के ऊपर एकदम नेग्लिजिबल कर्जा है एट अराउंड 182 करोड़ रुपीस, जो कि बहुत ही छोटा अमाउंट हो जाता है as compare to the market capital. Reserves and surplus की बात करें तो कंपनी के पास रिजर्व्स एंड सरप्लस में 1300 करोड़ रुपए पड़े हैं, जो कि कंपनी आगे चलकर बहुत ही इंटेलिजेंटली यूज कर सकती है अपने बिजनेस को और भी बड़ा ग्रो करने के लिए। तो फिर दोस्तों ये स्टॉक को आप डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए, क्योंकि ये कंपनी बहुत ही बढ़िया तरीके से लो कॉस्ट फुटवेयर्स को टारगेट कर रही है और ये सेक्टर में ये कंपनी बहुत तेजी से ग्रो हो रही है। हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है L and T financial services limited. ये कंपनी बेसिकली एक एनबीएफसी कंपनी है जो टाइप्स ऑफ लोन्स प्रोवाइड करती है, जैसे कि two wheeler finance, farm equipment finance, micro finance, housing finance etcetera etcetera. L and T के ब्रांड का कंपनी को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है क्योंकि एल एंड टी का इंडियन बिजनेस कम्युनिटी में एक बहुत बड़ा नाम है। वायरस के बाद मनी मार्केट में लिक्विडिटी ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, सो बहुत सस्ते में कंपनी को कैपिटल अवेलेबल है। सो प्राइमरीली ये कंपनी एक जगह से लोन लेती है और अपने कस्टमर्स को हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन देती है। सो यहाँ पे कंपनी को लो कॉस्ट ऑफ फंड्स का बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है और ये company higher margin of safety पर वर्क करती है। कंपनी का मार्केट कैपिटल हम लोग यहाँ पर देखें तो ये 21,000 करोड़ रुपीस का है। कंपनी के ऊपर कर्जा देखें तो ये 92,000 करोड़ रुपीस का है। ऑब्वियसली ये एक लोन वाली कंपनी है तो कंपनी पर कर्जा ज़्यादा है।
लेकिन हम लोग अगर रिजर्व्स एंड सरप्लस देखें तो ये भी इनके पास तेरह हजार करोड़ के रिजर्व्स एंड सरप्लस में सरप्लस मनी पड़ा है। दोस्तों यहाँ पर कंपनी की डेट देखकर हमें ज़्यादा डरना नहीं है, क्योंकि ये डेट कंपनी अपने डिसएडवांटेज के लिए नहीं बल्कि अपने एडवांटेज के लिए इस डेट को यूज़ करती है और इनकी प्रॉफिटेबिलिटी भी काफ़ी हाई है। तो ये कंपनी हाई प्रॉफिट मार्जिन पर वर्क करती है एट अराउंड 60 टू 70 परसेंट। ये दोस्तों एक फाइनेंस कंपनी है तो कैपिटल कंपनी को कहीं ना कहीं से रेस करना ही पड़ता है, लेकिन इनकी प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी बढ़िया है। तो दोस्तों ये डेट ये एक एडवांटेज हो जाता है और कंपनी ये कर्जा यूज करके अपने लिए अच्छे से अच्छा प्रॉफिट कमाती है। एल एन टी की कंपनी है तो एल एन टी के ब्रांड पर लोग ट्रस्ट करते हैं और इनसे लोन्स भी लेते हैं। तो इस स्टॉक को हमें डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रखना चाहिए। ये LONG TERM में बहुत लंबा चलने का दम रखता है। दोस्तों आज की लिस्ट का ये ग्यारहवां स्टॉक है, ये बोनस स्टॉक होने वाला है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ ये एक हाई रिस्क वाला स्टॉक है, तो यहाँ पर रिस्क काफ़ी ज़्यादा हो सकती है, तो आप चाहिए तो इसे इग्नोर भी कर सकते हो। कंपनी का नाम है बॉम्बे डाइंग लिमिटेड। प्राइमरीली ये कंपनी पॉलिस्टर फाइबर की मैन्युफैक्चरिंग करती है, प्लस ये रिटेल बिजनेसेस में भी काम करती है। इसके अलावा कंपनी ने रियल एस्टेट डेवलपमेंट में बहुत सारा पैसा ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है सिंस लास्ट फाइव इयर्स। तो अराउंड 2000 करोड़ से भी ज़्यादा पैसा कंपनी ने रियल एस्टेट डेवलपमेंट में इन्वेस्ट किया है। दोस्तों बॉम्बे डाइंग ये वाडिया ग्रुप की कंपनी है जो कि ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज के प्रमोटर है, तो बहुत बड़ा ये ग्रुप है बॉम्बे बेस्ड। और कंपनी का यहाँ पे हम लोग मार्केट कैपिटल नोटिस करें तो ये 1600 करोड़ रुपए के करीब है। कर्जा देखें तो कंपनी के ऊपर 4100 करोड़ रुपीस का कंपनी के ऊपर कर्जा है। रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें तो ये काफी वीक है, अराउंड 116 करोड़ रुपीस। सो दोस्तों आगे चलकर मुझे ऐसा लगता है कि रियल एस्टेट में एक काफ़ी बड़ा बूम आ सकता है और वहाँ पे ये स्टॉक को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है। इसके अलावा बॉम्बे डाइंग ने बॉम्बे बर्मा में भी इन्वेस्ट किया है, तो वहाँ पर भी कंपनी के शेयर्स है अराउंड 300 करोड़ रुपीस। सो दोस्तों अगर आगे चलकर रियल एस्टेट सेक्टर में रिवाइवल आ जाता है तो आगे चल के कंपनी की बैलेंस शीट को भी सुधारा जा सकता है। ऐसा मुझे लगता है, मैं शायद गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि ये स्टॉक आने वाले समय में 120 से 140 रुपीस के लेवल्स दिखा सकता है। तो ये स्टॉक को भी आप अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए और इसके प्राइस लेवल्स पर नजर रखिए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, नहीं पसंद आया तो आप इस वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हो। अगर आपको किसी और स्टॉक के बारे में जानना है तो आप नीचे कमेंट करके बताइए, वो स्टॉक के बारे में मैं आपके लिए वीडियो बना दूं। अगर आपने yash tv को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिए, क्योंकि स्टॉक मार्केट से रिलेटेड मैं बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आइडियाज यहाँ पर फ्री।